अभी तक तो आपने अपने बालों में कई बार Rice Water का यूज़ कर लिया होगा, लेकिन क्या कभी आपने Rice Gel का अपने बालों में यूज़ किया है? Rice Gel Rice Water से कई गुना ज़्यादा इफेक्टिव होता है और आपके बालों को रिग्रो करने में Rice Gel कमाल का होता है। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक यूनिक तरीके का Rice Gel शेयर करूंगी जो आपके बालों को रिग्रो करने में कमाल का है। उसके साथ साथ ही आपके बालों की लंबाई को इंक्रीज करने का काम करता है, आपके बालों की थिकनेस को इंक्रीज करने का काम करता है। देखिए, राइस में बहुत तरीके के अमीनो एसिड्स होते हैं, प्रोटीन पाया जाता है, इनोसिटॉल होता है जो हमारे डैमेज बालों को रिपेयर करता है। लेकिन ये जो Rice Gel है डैमेज बालों को रिपेयर करने के साथ साथ आपके बालों को रिग्रो करने में कमाल का है, क्योंकि इसके अंदर ऐसी प्रॉपर्टीज हैं जो आपके हेयर फॉलिकल्स को एक्टिवेट करती हैं, स्टिमुलेट करती हैं न्यू हेयर ग्रोथ के लिए। उसके साथ साथ ये जो आपके बालों का ग्रोथ फेज है उसको भी इंक्रीज कर देता है, जिससे बालों की थिकनेस मेंटेन रहती है, इंक्रीज होती है। डीएसटी ब्लॉकर की तरह काम करता है। डीएसटी हेयर थिनिंग के पीछे सबसे बड़ा रीजन होता है, तो ये उस समस्या को भी खत्म करने में कमाल का होता है। नमस्कार, मैं हूं गरिमा और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। मैं इस तरीके की हेयर, स्किन और हेल्दी हेल्दी डाइट से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो शेयर करती रहती हूँ। तो अगर आपको इस तरीके की वीडियो देखने में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगी कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि along with external application internal care यानी हेल्दी डाइट की भी बात मैं करती रहती हूँ आप लोगों के साथ। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आपसे मेरी कोई भी वीडियो मिस ना हो जाए। और आप जितने भी लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी रेमेडी, मेरी वीडियो यूजफुल लगती है, अच्छी लगती है, तो लाइक देने में इतनी कंजूसी क्यों करते हैं आप लोग, मुझे नहीं पता। अगर वीडियो अच्छी लगती है, मैं बस आप लोगों से मैं बस रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अगर आपको मेरी वीडियो, मेरी रेमेडी अच्छी लगती है, यूजफुल लगती है, तो लाइक ज़रूर करिएगा। अब चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं।
ये जो Rice Gel है आपके बालों के लिए कमाल का है और इस Rice Gel को बनाने के लिए सबसे पहला जो इंग्रेडिएंट है वो राइस ही है। मैंने यहाँ पे सुशी राइस लिया है, जो मोटा वाला चावल आता है, स्टिकी राइस भी उसको बोलते हैं। बाकी आप कोई भी नॉर्मल राइस ले सकते हैं जो भी आपके किचन में हो। राइस के अंदर बहुत सारा इनोसिटॉल, अमीनो एसिड, प्रोटीन पाया जाता है जो हमारे बालों को रिग्रो भी करता है। सबसे अच्छी इसकी बात यह है कि ये हमारे बालों को लंबे समय तक घना और काला लंबा बना के रखता है, क्योंकि ये हमारे बालों को डैमेज और ब्रेक नहीं होने देता जल्दी, क्योंकि इसके अंदर जो इनोसिटॉल पाया जाता है वो हमारे हेयर क्यूटिकल को रिपेयर भी करता है और हमारे बालों को फर्दर डैमेज से प्रोटेक्ट करके भी रखता है। सबसे पहले आप राइस लीजिए, इसको अच्छे से वॉश कर लीजिए। वॉश करने के बाद इसमें कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें ऐड होनी हैं। उनमें जो पहली बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये है फेनुग्रीक सीड। मैंने यहाँ पे कम से कम पाँच छः चम्मच के बराबर राइस लिया था और पाँच छः चम्मच के बराबर ही यहाँ पे फेनुग्रीक सीड यानी मेथी सीड का यूज़ कर रही हूँ मैं।
मेथी हमारे बालों के लिए कमाल की होती है, ये हमारे स्कैल्प को बहुत ज़्यादा हेल्दी बना देती है। हेल्दी हेयर की सबसे पहली रिक्वायरमेंट हेल्दी स्कैल्प ही होती है। जब तक हमारी स्कैल्प हेल्दी नहीं है उसमें से हेल्दी हेयर आ ही नहीं सकते। अब जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ये है रोजमेरी हर्ब। रोजमेरी हर्ब के अंदर ऐसे एक्टिव इंग्रेडिएंट होते हैं जो हमारे बालों को रिग्रो करने में कमाल के होते हैं। ये हमारे बालों को रिग्रो करता है, उसके साथ साथ बालों का जो ग्रोथ फेज होता है उसको इंक्रीज कर देता है, जिससे कि हमारे बाल जल्दी नहीं झड़ते, लंबे समय तक ग्रोथ फेज में रहते हैं, मतलब लंबे समय तक झड़ते नहीं हैं और सिर्फ ग्रो करते हैं, रिग्रो कर रहे होते हैं। तो उससे क्या होता है कि बालों की थिकनेस इंक्रीज भी होती है और मेंटेन भी रहती है। जैसे आपने देखा होगा कि जैसे बहुत सारे लोग 25 क्रॉस करते हैं, 30 क्रॉस करते हैं, एक बच्चा हो गया, दो बच्चा हो गया, पूरे बाल गायब हो जाते हैं। तो ये जो है हेयर थिनिंग की समस्या को सुलझाने का काम करता है, एज ए डीएचटी ब्लॉकर भी काम करता है। अब जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है ये है कोकोनट। मैं यहाँ पे ड्राई कोकोनट का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप फ्रेश कोकोनट का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। देखिए कोकोनट के अंदर बहुत सारा नेचुरल ऑयल पाया जाता है जो कि हमारे बालों को, स्कैल्प को बहुत ही अच्छे से मॉइस्चराइज करने का काम करता है, हमारी स्कैल्प को रिजुविनेट करता है और हमारे हेयर फॉलिकल को नरिश करता है, जिससे कि हमारे हेयर फॉलिकल्स में से नए नए बाल आते हैं। देखिए हमारी स्कैल्प कुछ और नहीं, स्किन ही होती है, तो जिस तरीके से आप अपने फेस वाली स्किन का बहुत अच्छे से ख्याल रखते हैं उसी तरीके से हमें अपनी स्कैल्प का भी ख्याल रखना चाहिए। तो ये जो नेचुरल मॉइस्चर है कोकोनट के अंदर, ये हमारी स्कैल्प को बहुत अच्छे से नरिश करता है, जिससे कि हमारी स्कैल्प हेल्दी होती है। स्कैल्प हेल्दी होती है तो उससे क्या होता है कि स्कैल्प में हेल्दी हेल्दी बाल भी आते हैं। इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक्सटर्नल एप्लीकेशन के साथ साथ एक बहुत ही हेल्दी सी चीज़ शेयर करूंगी जिसे आपको कंज्यूम करना होगा। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, सिर्फ एक्सटर्नल एप्लीकेशन वाला पार्ट देख के आप चले गए, बाकी वीडियो को आपने देखा ही नहीं, तो आपने सिर्फ आधी वीडियो देखी है और आपको आधा ही फायदा मिलेगा। इसीलिए एक्सटर्नल एप्लीकेशन के साथ साथ जो चीज़ें मैं खाने के लिए बता रही हूँ उसे भी आप ज़रूर देखिएगा। वो जो चीज़ खाने के लिए बता रही हूँ बहुत टेस्टी है, बहुत हेल्दी है, सारे न्यूट्रिएंट हैं जो आपके बालों को रिग्रो होने के लिए, घना होने के लिए चाहिए होते हैं। अब देखिए इसमें दो चीज़ें मैंने और डाली। पहला है अनियन का छिलका, मैंने रेड अनियन का छिलका लिया है। इसके अंदर बहुत सारा सल्फर पाया जाता है जो हमारे बालों को रिग्रो करने में कमाल का होता है। Antibacterial, antifungal, antiseptic property भी होती है इस छिलके के अंदर, जो कि हमारे स्कैल्प को क्लीन एंड हेल्दी बनाती है। हेयर डार्कनिंग प्रॉपर्टी भी होती है। उसके बाद मैंने लेमन का छिलका इस्तेमाल किया है। देखिए हमारे बालों और स्कैल्प का जो पीएच होता है वो स्लाइटली एसिडिक होता है, इसीलिए जब भी आप कोई भी हेयर मास्क लगा रहे हैं तो उस हेयर मास्क में कुछ भी आपको ऐसा ज़रूर यूज़ करना है जिसमें एसिडिक नेचर हो। जैसे कि यहाँ पे जो लेमन का छिलका है ये नेचर में एसिडिक है, तो इससे क्या होता है कि हमारे स्कैल्प और बालों का पीएच बहुत अच्छे से मेंटेन रहता है। उसके साथ साथ लेमन का छिलका हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा गुणकारी है क्योंकि ये हमारे स्कैल्प को एकदम हेल्दी बनाता है। क्लॉग्ड हेयर फॉलिकल्स को अनक्लॉग भी करता है जिससे कि रिग्रो होते हैं बाल।
और हमारे बालों में कमाल की शाइन भी ऐड करता है। अब क्या करना है, इन सारी चीज़ों को एक बॉटल में रखना है, इसमें पानी डाल दीजिए आप। उसके बाद इसे पूरी रात भर नहीं भिगोना, सिर्फ दो तीन घंटे के लिए आप इस तरीके से भिगो के छोड़ दीजिए। फिर नेक्स्ट मॉर्निंग हमें क्या करना है कि इन सारी चीज़ों को ग्राइंडर में डालना है, अच्छे से ग्राइंड करके इसका बहुत बारीक सा पेस्ट बना लेना है। उसके बाद जो हेयर मास्क बन के तैयार होगा वो आपके बालों के लिए कमाल का होगा, बहुत सारे बेनिफिट्स देगा। अगर आपके बाल रिग्रो नहीं कर रहे हैं तो ये उनको रिग्रो करने में भी हेल्प करेगा, क्योंकि इसके अंदर ऐसे चीज़ें मैंने ऐड की हैं जो आपके हेयर फॉलिकल्स में डीएचटी ब्लॉकर की तरह काम करती हैं, हेयर थिनिंग की शिकायत नहीं होने देती। अब ये जो चीज़ आप देख रहे हैं ये है अश्वगंधा का पाउडर, एक दो चम्मच के बराबर। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो यूज़ करें, अदरवाइज स्किप भी कर सकते हैं। लेकिन अश्वगंधा के अंदर इतना पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कि हमारे बालों को नेचुरली काला भी बना के रखता है और बालों को रिग्रो भी करता है, एज अ डीएचटी ब्लॉकर भी काम करता है। तो आपको क्या करना है, इन सारी चीज़ों को अच्छे से ग्राइंड करके एकदम बारीक सा पेस्ट बना लेना है। अब मसलिन क्लॉथ की हेल्प से अच्छे से स्ट्रेन कर लीजिए। स्ट्रेन करने के बाद आप देखेंगे कि बहुत ही अच्छा सा थिक जेल बन के तैयार हो गया है, जो हमारे बालों के लिए बहुत कमाल का होता है। आप Rice Water तो अक्सर यूज़ करते होंगे अपने बालों में, लेकिन इस बार आप Rice Water की जगह इस जेल को यूज़ करके देखिए, आपके बालों को बहुत सारे बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। और जैसे कि मैंने बताया कि इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही हेल्दी सी चीज़ शेयर करूंगी जिसे आपको कंज्यूम करना होगा, तो इसीलिए वीडियो को भी स्किप मत करिएगा। ये जो हेयर जेल है इसे पूरे स्कैल्प में, पूरे बालों की लेंथ में अच्छे से लगा लेना है। इसको साफ सुथरे बालों में लगाना है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि हम अपने बालों में ऑयलिंग करते हैं उसके बाद हेयर मास्क लगाते हैं, तो उस हेयर मास्क का कोई फ़ायदा नहीं है, वो टोटल वेस्ट हो गया, क्योंकि आपके स्कैल्प और आपके बालों के ऊपर ऑयल के एक कोटिंग है ऑलरेडी, जो कि किसी भी चीज़ को आपके हेयर फॉलिकल में, स्कैल्प में अच्छे से पेनिट्रेट नहीं होने देगी और उसका फ़ायदा भी नहीं मिलेगा। इसीलिए जब भी आप हेयर मास्क लगाते हैं अच्छे से अपने बालों को क्लीन कर लीजिए, उसके बाद ही लगाइए। तो इसको मैंने लगा लिया, लगा के सिर्फ एक घंटे छोड़ना है नॉर्मल वाटर से, फिर उसको वॉश कर लेना है। आपके बालों में कमाल की शाइन आएगी और आपके बाल रिग्रो भी करेंगे, हेयर थिनिंग की शिकायत दूर होगी, आपके बालों की लंबाई भी इंक्रीज होगी, क्योंकि ये आपके बालों को फर्दर डैमेज से प्रोटेक्ट भी करता है। अब जो खाने वाली चीज़ है ये बहुत ही स्पेशल है और इस तरीके की चीज़ आज तक मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे शेयर नहीं की है, तो कृपया करके इस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। सबसे पहले आपको लेना है बादाम। अब देखिए बादाम की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं आप, हालांकि मैं यहाँ पे तीन लोगों के लिए इसको बना रही हूँ तो थोड़ी सी क्वांटिटी मैं ज़्यादा ही रख रही हूँ। एक मुट्ठी के बराबर आपको आलमंड लेना है, फिर उसके बाद कम से कम दस पंद्रह आपको अखरोट लेना है, पूरा खड़ा खड़ा। देखिए आलमंड के अंदर ना बहुत सारे एसेंशियल न्यूट्रिएंट होते हैं, जैसे कि बहुत सारे मिनरल्स होते हैं, zinc, calcium, manganese, magnesium, selenium, protein, biotin का ये बहुत ही अच्छा सोर्स है। इसके अंदर बहुत सारी विटामिन्स पाई जाती हैं, जैसे कि विटामिन ई हो गया, उसके साथ साथ इसके अंदर बहुत सारा आयरन भी पाया जाता है। अखरोट के अंदर भी बहुत सारा protein, biotin, omega fatty acid, बहुत सारे मिनरल्स होते हैं जो हमारे बालों को रिग्रो करते हैं।
इन दोनों चीज़ों में हमें पानी डालना है और इसे रात भर भिगो देना है ताकि इनके अंदर जो भी एंटी न्यूट्रिएंट है सारा निकल जाए। अब नेक्स्ट मॉर्निंग आपको इनका पानी फेंक देना है। सिर्फ हमें लेना है अखरोट और बादाम। अब बादाम का जो छिलका है वो निकाल लेना है क्योंकि इसके छिलके में भी एंटी न्यूट्रिएंट पाया जाता है। तो इसीलिए सबसे अच्छा है, सबसे सेफ तरीका यही है कि आप इसको जो छिलका है उसको उतार लें और फिर यूज़ करें। देखिए अभी इसमें कुछ चीज़ें और ऐड होनी हैं और इसे खाने का जो तरीका है वो बहुत ही डिफरेंट है। अगर आप इसे कंज्यूम करते हैं तो डेफिनेटली आपके बाल बहुत अच्छे होंगे। उसके साथ साथ ये आपके बोन्स को भी स्ट्रॉन्ग करता है क्योंकि इसके अंदर बहुत सारा कैल्शियम भी पाया जाता है जो कि हमारे बोन्स के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हमारे दांतों के लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए एक्सटर्नल एप्लीकेशन आप कीजिए, बहुत ज़रूरी होता है, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा ज़रूरी होता है हेल्दी डाइट। जब तक आपकी डाइट अनहेल्दी है सिर्फ एक्सटर्नल एप्लीकेशन काम ही नहीं करेगा। अगर आपकी डाइट हेल्दी है और आप एक्सटर्नल एप्लीकेशन भी साथ साथ कर रहे हैं तो आपको डेफिनेटली फ़ायदा मिलेगा। और एग्जैक्टली यही काम मैं करती हूँ और जो चीज़ मैं करती हूँ वही आप लोगों को बताती हूँ। तो अगर आप हेल्दी डाइट इसके साथ जो एक्सटर्नल एप्लीकेशन उसके साथ कंज्यूम करते हैं तो डेफिनेटली आपके बाल बहुत अच्छे हो जाएंगे। और हेल्दी डाइट की बात आती है तो ये जो चीज़ मैं शेयर कर रही हूँ सारे न्यूट्रिएंट से भरपूर है। तो अगर आप इसे खा रहे हैं तो आपको और ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि मैं क्या खाऊं। अभी इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट पाउडर भी ऐड करना है और ये है मखाना का पाउडर। मखाना को लोटस नट भी बोलते हैं। मखाना के अंदर बहुत सारा कैल्शियम पाया जाता है, बहुत सारे एसेंशियल न्यूट्रिएंट होते हैं जो हमारे बालों के लिए, बोन्स के लिए बहुत अच्छे होते हैं। देखिए कैल्शियम सिर्फ हमारे बोन्स के लिए नहीं, बालों के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन मेनली बोन्स के लिए तो बहुत ज़रूरी होता है, लेकिन हमारे बालों को स्ट्रांग बनाने में भी कैल्शियम का बहुत अहम रोल होता है। तो इसीलिए आपको दो तीन चम्मच के बराबर यहाँ पे मखाना का पाउडर भी डाल देना है। खड़ा मखाना भी आप ले सकते हो। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ खजूर, एक या दो खजूर ले सकते हैं आप। अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो खजूर को आप कोशिश करिए कि मत कंज्यूम करिए। बाकी चीज़ों को भी कंज्यूम करने से पहले आप डॉक्टर से पूछ लीजिए एक बार, ठीक है, क्योंकि जब प्रेग्नेंट हैं आप तो आपको एक्स्ट्रा प्रिकॉशन रखने की जरूरत पड़ती है। खजूर हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है, बहुत सारा प्रोटीन, बायोटिन, आयरन पाया जाता है इसके अंदर। अगर आप खजूर खाते हैं तो हीमोग्लोबिन की कभी कमी नहीं होगी, आपको आयरन डिफिशियंसी कभी नहीं होगी। तो इससे क्या होता है कि आपके बाल मजबूत होते हैं। अब इन सारी चीज़ों को ग्राइंडर में डाला, इसमें मैंने दूध डाला हुआ है, बॉइल्ड मिल्क या फिर कच्चा दूध भी आप ले सकते हैं क्योंकि हम लोग इसे अभी बॉयल भी करने वाले हैं। तो अब आपको क्या करना है, इसमें दूध डालना है और अच्छे से इसका ग्राइंड करके बहुत ही बारीक सा पेस्ट बना लेना है, एकदम स्मूदी की तरह बना लेना है। अभी आप देखिए बहुत ही अच्छी सी हमारी स्मूदी बन के तैयार हो गई है, लेकिन अभी हम लोग इसे कंज्यूम करने वाले नहीं हैं क्योंकि मैंने इसमें कच्चा दूध मिलाया है और इसको मैं बर्तन में निकालूंगी स्टील के, जिसमें कि आपको इसे बॉयल करना है। तो इसमें मैंने थोड़ा सा और दूध डाला हुआ है। दूध डालने के बाद हमें क्या करना है कि इसे गैस पे रख देना है और अच्छे से बॉयल कर लेना है। देखिए दूध के अंदर भी बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं। दूध को संपूर्ण आहार बोल, बोला गया है, लेकिन बहुत सारे लोग इंटॉलरेंस होते हैं, तो अगर आप इसे कंज्यूम नहीं करना चाहते तो इसकी जगह कोई और मिल्क, जैसे सोया मिल्क, बहुत सारा मिल्क आप लोग कंज्यूम करते होंगे। अगर आप ये मिल्क नहीं कंज्यूम करते तो, गाय का भैंस का नहीं करते तो, तो अगर आप कोई और मिल्क कंज्यूम करते हैं तो उसे यूज़ कर सकते हैं इस दूध की जगह। अदरवाइज आप पानी का भी यूज़ कर सकते हैं अगर आप लैक्टोज इंटॉलरेंस है तो। अभी आप देखिए इसको मैंने गर्म कर लिया है, अभी ये पूरी तरीके से ठंडा नहीं हुआ है। मुझे तो ये गरम गरम बहुत अच्छा लगता है। आप इसे अपने बच्चे को भी दे सकते हैं, कोई भी इसे पी सकता है। अगर जो जो इंग्रेडिएंट यूज़ हुआ है उससे एलर्जिक नहीं है तो ये टेस्ट में बहुत अच्छा है और आपके हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। तो जो फर्स्ट रेमेडी है उसे आपको हफ्ते में एक बार यूज़ करनी है और ये जो ड्रिंक है इसे अगर आप डेली पीते हैं तो बहुत अच्छी बात है। अगर डेली नहीं पी सकते तो हफ्ते में 3 बार पी के देखिए, आपके बाल बहुत अच्छे हो जाएंगे। लेकिन हफ्ते में 3 बार हमेशा पीना है, सिर्फ 1-2 बार पीने से काम नहीं चलने वाला। देखिए जैसे हमारी बॉडी को डेली न्यूट्रिएंट की ज़रूरत होती है उसी तरीके से बालों को भी होती है, तो आपको ये सारी चीज़ों का ध्यान हमेशा रखना होगा।
हाल ही में मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे एक बहुत ही अच्छा सा कोलेजन पाउडर शेयर किया था, कंज्यूम करने के लिए भी, एक्सटर्नली अप्लाई करने के लिए भी, जो आपके स्किन को यूथफुल और ग्लोइंग बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। अगर आपने इस वीडियो को मिस कर दिया है तो यहाँ पे क्लिक करके ज़रूर देखिएगा। ये थी मेरी आज की वीडियो, मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छी लगी होगी। इस तरीके की बहुत सारी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक बिना किए मत जाइएगा। तो ये थी मेरी आज की वीडियो, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।